दोस्तों, मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूँ जिन्हें जब कॉमेडी शो देखना होता है तो यूट्यूब में पाकिस्तान मीडिया ऑन इंडिया लगा लेते हैं, क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया में भारत को लेकर इस तरीके के चर्चा होता है जो कॉमेडी शो से भी बढ़ के मजाकिया होता है। पर दोस्तों, कुछ दिनों से पाकिस्तानी मीडिया से अधिक बावला अजरबैजान का मीडिया हो गया है और अजरबैजान के मीडिया के अंदर ये पागलपन तब से शुरू हुआ है जब से भारत के द्वारा अर्मेनिया को हथियार दिया गया है। दोस्तों, अजरबैजान के मीडिया के अंदर ये पागलपंती हाल ही में तब दिखा जब उनके द्वारा भारत के ATAGS गन को BAE सिस्टम के M777 के साथ कंपेयर कर दिया गया और ये बताया जा रहा है कि भारत की तरफ से ATAGS गन अर्मेनिया को दिया गया है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को अजरबैजान के मीडिया के इसी पागलपंती के बारे में बताऊंगा और साथ में यही बताऊंगा कि ATAGS गन और M777 में क्या अंतर है और भारत के द्वारा अर्मेनिया को जो गन दिया गया है वो असल में किस तरीके का गन है और उसमें क्या अंतर है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, लगभग दो दिन पहले ही मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि किस तरीके से अजरबैजान के मीडिया पागल हो चुका है और भारत को लेकर अनाप शनाप डिबेट कर रहा है। उस दरमियान डिबेट का चर्चा का विषय था भारत क्यों अर्मेनिया को हथियार दे रहा है और भारत के द्वारा दिए जाने वाले हथियार किस तरीके से रीजन के लिए खतरनाक होगा। हालांकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो अजरबैजान बड़े मात्रा में टर्की और पाकिस्तान से हथियारों को हासिल कर रहा है। पर दोस्तों, इस बार अजरबैजान के मीडिया, मीडिया एक्सपर्ट और मिलिट्री एक्सपर्टों के पागलपंती तो इससे भी आगे बढ़ चुका है, क्योंकि उनके द्वारा अब अनाप शनाप न्यूज फैलाया जा रहा है और ये बताया जा रहा है कि भारत की तरफ से अर्मेनिया को M777 के Copy ATAGS गन दिया जा रहा है। मतलब भारत के advance towed artillery gun system को ब्रिटेन के M777 howitzer के साथ जहां पे कंपेयर कर दिया गया है, तो वहीं पे बताया जा रहा है कि भारत अब इन एडवांस गनों को अर्मेनिया को प्रोवाइड कर रहा है। बेसिकली दोस्तों, ये खबर अजरबैजान के AZE media international में एक मिलिट्री एक्सपर्ट मोहम्मद बेली ममदोव के तरफ से बताया गया। बेली ममदोव के तरफ से अपने बयान में बताया गया है कि इंडिया के 155 मिलीमीटर हाउटजर ATAGS जो कि M777 मतलब 155 मिलीमीटर कैलिबर के हाउटजर जिसे कि BAE system land and armament के तरफ से निर्माण किया गया है, उसका एक Copy है और भारत के तरफ से 155 मिलीमीटर के हाउटजर को अर्मेनिया को दिया जा रहा है। उनका यह भी कहना है कि भारत अभी भी इन 155 मिलीमीटर के हाउटजरों के प्रोडक्शन शुरू नहीं कर पाया है और ना ही भारत से अब तक ये आर्टिलरी कोई देश खरीदा है। इवन भारत अपने खुद के बेड़े में भी अब तक इन आर्टिलरियों को शामिल नहीं किया है। उनका यह भी कहना है कि Indian Army की तरफ से भी इन आर्टिलरियों को लेकर उस तरीके से इंटरेस्ट नहीं दिखाया जा रहा है। पर दोस्तों, फिर भी भारत के आर्टिलरियों को लेकर अगर अजरबैजान के मीडिया में अजरबैजान के मिलिट्री एक्सपर्टों की तरफ से रोना धोना मचाया जा रहा है और लगातार रोना धोना मचाया जा रहा है, तो ऑब्वियसली आप समझ सकते होंगे कि इन आर्टिलरियों का डर अजरबैजान के मिलिट्री एक्सपर्टों के मन में कितना है। दोस्तों, अजरबैजान के इस मिलिट्री एक्सपर्ट की तरफ से अर्मेनिया के मिलिट्री एक्सपर्टों के ऊपर एक सवाल उठाते हुए बताया गया है कि उन्हें समझ में नहीं आ रहा है क्यों अर्मेनिया के मिलिट्री एक्सपर्टों की तरफ से इन आर्टिलरियों को खरीदने को लेकर इतना खुशी जाहिर किया जा रहा है। साथ ही साथ उनका यह भी कहना है कि अगर इंडियन मिलिट्री की तरफ से अपने बेड़े में इन आर्टिलरियों को इक्विप्ड किया जाता और इन आर्टिलरियों का इस्तेमाल पाकिस्तान के खिलाफ कॉन्फ्लिक्ट में किया जाता, तब उनका मानना था कि इसे लेकर अर्मेनिया का खुश होना जायज था। मतलब एक तरीके से उनका कहना है कि जो हथियार कभी लड़ाई में इस्तेमाल नहीं हुआ है वो हथियार सही नहीं है।
इसका सिंपल मतलब यह है कि चाइना के द्वारा अब तक जितने भी हथियारों का निर्माण किया गया है, वो सभी बेकार हथियार है, क्योंकि चाइना कभी कोई हथियार अब तक लड़ाई में इस्तेमाल नहीं किया है। और इसका दूसरा मतलब ये भी है कि पाकिस्तान के बेड़े में जो 70 से 80 प्रतिशत चाइनीज़ हथियार है, वो भी सब बेकार हथियार है। हालाँकि दोस्तों, अजरबैजान के एक्सपर्ट की तरफ़ से अपने मीडिया में जो बयान दिया गया है, उससे एक बात तो साबित हो जाता है कि अजरबैजान के एक्सपर्ट के जो दिमाग है वो घुटने पे है, या फिर शायद ये कोई मिलिट्री एक्सपर्ट है ही नहीं, या अजरबैजान के मिलिट्री ही ऐसा मिलिट्री है कि जहाँ पे 52 कैलिबर और 39 कैलिबर के अंदर क्या डिफरेंस होता है वो ही पता नहीं है। या फिर ऐसा हो सकता है कि अजरबैजान में 39 और 52 सेम है, इस वजह से अजरबैजान के मिलिट्री एक्सपर्ट को पता नहीं चल रहा है कि ATAGS और M777 में क्या अंतर है। और दोस्तों, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अजरबैजान के एक्सपर्ट की तरफ़ से भारत के ATAGS आर्टिलरी को BAE सिस्टम के M777 आर्टिलरी के साथ कंपेयर किया गया। और ATAGS आर्टिलरी असल में 155 मिलीमीटर के आर्टिलरी तो है, लेकिन ये 52 कैलिबर का है। वहीं पे दूसरी तरफ़ अगर M777 आर्टिलरी को देखा जाए तो ये भी 155 मिलीमीटर का है, लेकिन ये 39 कैलिबर के एक अल्ट्रा लाइट हाउटजर है। भारत की ATAGS अल्ट्रा लाइट हाउटजर नहीं, बल्कि एक भारी भरकम और दूर तक मार करने वाला आर्टिलरी है। और दोनों आर्टिलरियों में काफ़ी अधिक अंतर है और इसका अंतर तो आप लोगों को इसके कैलिबर से ही पता चल गया होगा। और दोस्तों, इसका सिंपल मतलब ये है कि ATAGS गन को कभी भी M777 गन का Copy करके नहीं बनाया जा सकता और ना ही इन दोनों गनों को एक साथ कंपेयर किया जा सकता है। जबकि दोस्तों, अगर पागलपन को देखा जाए तो हैरानी तो इस बात से भी होता है कि भारत के द्वारा अर्मेनिया को ATAGS तो बेचा ही नहीं गया है, बल्कि भारत से जिन आर्टिलरियों को अर्मेनिया की तरफ़ से परचेस किया गया है वो है कल्याणी ग्रुप का बनाया हुआ 155 मिलीमीटर बाई 39 कैलिबर के मर्ज आर्टिलरी, जो कि एक अल्ट्रालाइट आर्टिलरी है। और दोस्तों, इसका कैलिबर M777 के साथ मैच करता है। पर दोस्तों, कैलिबर मैच करने का मतलब ये नहीं कि इन दोनों आर्टिलरियों में समानताएँ है। M777 जहाँ पे एक टोड आर्टिलरी है तो वहीं पे आर्मेनिया के तरफ़ से कल्याणी ग्रुप के जिन आर्टिलरियों को परचेस किया गया है वो ट्रक माउंटेड आर्टिलरी है, मतलब ट्रक के ऊपर लगा हुआ है तो वहीं पे M777 टोड मतलब ट्रक के द्वारा टो करके एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जाता है। दोस्तों, अर्मेनिया के मिलिट्री एक्सपर्ट के तरफ़ से अगर 155 मिलीमीटर बाई 52 कैलिबर के ATAGS को 155 मिलीमीटर बाई 39 कैलिबर के M777 के Copy कहा जा सकता है तो दोस्तों ऐसे कई सारे और भी मूर्ख हो सकते हैं, खास करके हमारे पड़ोसी देशों में, जिनका यह भी कहना हो सकता है कि दोनों ही तो आर्टिलरी है, क्यों ऐसा नहीं हो सकता है कि भारत की तरफ़ से ATAGS को M777 के Copy करके बनाया गया है। हालाँकि दोस्तों, हमारे पड़ोसी देश में भी ऐसे कई सारे लोग हैं जिनके अंदर कैलिबर के फर्क के समझ ना हो, और उनके जानकारी के लिए बता दूँ कि भारत की तरफ़ से M777 आर्टिलरियों को खरीदने का डिसीज़न साल 2016 में लिया गया। जून 2016 में भारत के द्वारा 145 M777 आर्टिलरियों को खरीदने को लेकर अनाउंसमेंट किया गया, जबकि भारत को अपना पहला आर्टिलरी साल 2017 में मिला। वहीं पे अगर दूसरी तरफ़ ATAGS गनों के ट्रायल को देखा जाए तो ये पहली बार 14 जुलाई 2016 में फायर किया गया था।
मतलब M777 खरीदने के ऑर्डर देने के एक महीने के बाद भारत की तरफ से ATAGS को जहां पे फायर किया गया तो वहीं पे भारत को M777 मिलने से एक साल पहले ही भारत ने ATAGS को बना लिया था। और दोस्तों इन सभी तथ्यों के बावजूद अगर किसी के तरफ से ये कहा जाता है कि ATAGS को M777 को Copy करके बनाया गया है तो दोस्तों ये कहने वाले लोगों को पागल के अलावा और कुछ नहीं कहा जा सकता। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरे जो सवाल को उठाया गया है, मतलब भारत के बेड़े में अब तक ATAGS आर्टिलरी को शामिल नहीं किया गया है, इस सवाल को अगर देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक भारत अब तक 10 ATAGS का निर्माण कर चुका है और मई 2 2022 में ही भारत की तरफ से ATAGS गन के सक्सेसफुली फील्ड ट्रायल को कंप्लीट किया गया है। अजरबैजान के मिलिट्री एक्सपर्ट की तरफ से जो बताया गया है कि Indian Army की तरफ से ही इन गनों को लेकर इंटरेस्ट नहीं दिखाया जा रहा है, तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि अगस्त 2018 में ही डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से 150 ATAGS गन को खरीदने को लेकर 420 मिलियन डॉलर के अप्रूवल दिया जा चुका है। वहीं पे रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे करीबन हजारों के संख्या में आर्टिलरियों को इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े में शामिल किया जाएगा। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो साल 2016 में इन गनों को पहली बार फायर किया गया और उसके बाद कई तरीके के डेवलपमेंट ट्रायल और यूजर ट्रायल को अंजाम दिया गया और ऑब्वियसली एक आर्टिलरी को निर्माण करने के लिए इस तरीके के ट्रायल का आवश्यकता होता है और इतने साल का तो आवश्यकता अवश्य होता है एक गन को जीरो से लेकर संपूर्ण बना के अपने बेड़े में शामिल करने के लिए। और दोस्तों अजरबैजान जैसे देश जो कभी इस तरीके के आर्टिलरी या इस तरीके के हथियारों को निर्माण नहीं किया है, उसे शायद इसके बारे में पता नहीं होगा कि एक हथियार को बनाने के लिए कितना समय लगता है और उसके ट्रायल और टेस्ट किस तरीके से किया जाता है। तो सब चलिए थोड़ा जानते हैं ATAGS और M777 के अंदर के अंतर के बारे में। दोस्तों M777 असल में एक अल्ट्रालाइट हाउटजर है और पहले ही मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि ये 155 मिलीमीटर बाई 39 कैलिबर का है। इसे साल 2005 से सर्विस में लाया गया है और इसका इस्तेमाल Bharat, America, Ukraine, Colombia, Canada और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से किया जा रहा है। भारत के पास करीबन 145 ऐसे आर्टिलरी है जो साल 2016 में भारत के द्वारा खरीदा गया था। वहीं पे डीआरडीओ के advance towed artillery gun system मतलब ATAGS को देखा जाए तो ये 155 मिलीमीटर बाई 52 कैलिबर के एक ऐसा आर्टिलरी है जिसे armament research and development establishment, Tata advance system और कल्याणी स्ट्रेटेजिक सिस्टम्स के तरफ से निर्माण किया गया है। इसका डिजाइन का काम साल 2013 से साल 2017 के दरमियान हुआ और साल 2019 से इसका प्रोडक्शन शुरू हुआ है। दोस्तों M777 गन को अगर देखा जाए तो इसका वजन करीबन 4200 किलोग्राम के आसपास है और इसका लंबाई 10.7 मीटर मतलब 35 फीट के आसपास है। M777 के बैरल लेंथ 5.08 मीटर मतलब 16.7 फीट के आसपास है। तो वहीं पे ATAGS गन को अगर देखा जाए तो इसका वजन M777 गन के मुकाबले में करीबन चार गुना अधिक भारी है। करीब करीब इस गन का वजन 18 टन मतलब 18,000 किलोग्राम के आसपास है। तो वहीं पे दोस्तों इसके जो बैरल लेंथ है वो 8 मीटर के आसपास है, मतलब M777 से ATAGS के बैरल लेंथ करीबन दुगना के आसपास है। दोस्तों ATAGS गन को ऑपरेट करने के लिए जहां पे 6 से 8 क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है तो वहीं पे M777 को ऑपरेट करने के लिए 7 प्लस 1 क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है। गन के अगर फीचर को देखा जाए तो ATAGS जो गन है उसके इफेक्टिव रेंज 48.0 किलोमीटर है, तो वहीं पे इसके मैक्सिमम फायरिंग रेंज 52.074 किलोमीटर है। हालांकि दोस्तों अगर रैमजेट प्रोपल्शन वाले शेल का इस्तेमाल किया जाए तो ये 60 किलोमीटर से भी अधिक रेंज में फायर कर सकेगा। M777 गन के अगर फायरिंग रेंज को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक ये नॉर्मली 21 किलोमीटर के रेंज तक फायर करता है। अगर इसमें M795 एमुनिशन का इस्तेमाल किया जाता है तो ये 23.5 किलोमीटर तक फायर कर सकता है और एक्सकैलिबर एमुनिशन के साथ ये अधिकतम 40 किलोमीटर के डिस्टेंस तक ही फायर कर सकता है। मतलब फायरिंग रेंज में भारत के ATAGS M777 से काफी आगे है। हालांकि दोस्तों 52 कैलिबर के होने के कारण ये होना ही था। जबकि दोस्तों अगर रेट ऑफ फायर को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक M777 गन के rate of fire normally two round per minute है और मैक्सिमम ये सेवन राउंड पर मिनट तक रेट में फायर कर सकता है। ATAGS के रेट ऑफ फायर को लेकर बताया जाता है कि इसके बर्स्ट मोड में फाइव राउंड पर मिनट के रफ्तार में जहां पे फायर हो सकता है तो वहीं पे इंस्टेंट इंटेंस मोड में टेन राउंड ढाई मिनट में फायर किया जा सकता है और स्टैंडर्ड में ये साठ राउंड साठ मिनट में फायर कर सकता है। मतलब एक तरीके से देखा जाए तो दोनों गन के रेट ऑफ फायर लगभग लगभग एक ही बराबर है, जबकि अगर एक मिनट तक केवल फायर किया जाता है तो ATAGS से M777 के रेट ऑफ फायर थोड़ा अधिक है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।